हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल EXAM VANI में। मैं राधिका गर्ग आज आप सबके साथ जुड़ी हूँ बीएड की जो काउंसलिंग होनी है उसका जो SCHEDULE है उसके साथ। तो आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं फेज़ वन, जिनकी रैंक जो है एक से पचास हज़ार के बीच में है उनके लिए। उनकी जो रजिस्ट्रेशन है वो उन्नीस अक्टूबर को होगी। फिर रजिस्ट्रेशन एंड चॉइस फिलिंग होगी बीस और इक्कीस में और बाईस में। फिर इसके बाद आ जाता है चॉइस फिलिंग तेईस में, अलॉटमेंट होगा चौबीस में और seat confirmation and fee payment होगा पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस में। तो इस तरीके से जो एक से पचास हज़ार तक के विद्यार्थी हैं वो इस दिन रजिस्ट्रेशन और अपना फीस पेमेंट ये सब कुछ काम होंगे। फिर इसके बाद आ जाता है जिनका पचास हज़ार एक से लेकर के एक लाख चालीस हज़ार के बीच है, इनके लिए रजिस्ट्रेशन होगा चौबीस को, रजिस्ट्रेशन और चॉइस फिलिंग होगा पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस को, अट्ठाईस में चॉइस फिलिंग, उनतीस में अलॉटमेंट और तीस में सीट कंफर्मेशन और फीस पेमेंट, ये जो है तीस, इकतीस और एक नवंबर तक होगा। फिर इसके बाद हम आगे चलते हैं, जिनकी जो रैंक है वो है एक लाख चालीस हज़ार से दो लाख चालीस हज़ार तक, उनके लिए होगा उनतीस अक्टूबर को रजिस्ट्रेशन, तीस अक्टूबर, इकतीस अक्टूबर और एक नवंबर इसको होगा उनका रजिस्ट्रेशन चॉइस फिलिंग। और चॉइस फिलिंग दो नवंबर, अलॉटमेंट तीन नवंबर, चार पाँच छः को सीट कंफर्मेशन और फीस पेमेंट होगा। फिर आ जाता है जिनकी रैंक है दो लाख चालीस हज़ार से लेकर के लैंड तक, एंड तक, उनके लिए आ जाता है रजिस्ट्रेशन तीन नवंबर, चार पाँच छः को रजिस्ट्रेशन एंड चॉइस फिलिंग, सात को चॉइस फिलिंग, अलॉटमेंट आठ नवंबर, नौ दस ग्यारह को सीट कंफर्मेशन और फीस पेमेंट होगा। फिर जो है as per eligibility and guidelines जो कि पूल वाले हैं उनके लिए डाटा रिकॉन्सिलेशन होगा बारह और तेरह नवंबर को, रजिस्ट्रेशन चॉइस फिलिंग होगा चौदह पंद्रह सोलह नवंबर को और सत्रह नवंबर को, अट्ठारह और अट्ठारह को होगा चॉइस फिलिंग और उन्नीस को होगा अलॉटमेंट। फिर जो डायरेक्ट वाले लोग हैं जो कॉलेज के एडमिशन से ही होंगे डायरेक्ट, तो उनके लिए डाटा रिकॉन्सिलेशन होगा इक्कीस बाईस तेईस चौबीस और पच्चीस छब्बीस सत्ताईस को होगा डायरेक्ट एडमिशन बाय कॉलेज। तो इस तरीके से जो काउंसलिंग का SCHEDULE है वो रहेगा। तो आप इस SCHEDULE के हिसाब से अपनी जो है काउंसलिंग के लिए जाएं। Thank you.